Hello everyone, welcome to our new video. आज हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव exercise 5.3 का। क्वेश्चन में हमें दे रखा है ऐड द प्रोडक्ट ऑफ। हमें पहले जो दो टर्म्स आपको नज़र आ रही है उन दोनों का प्रोडक्ट करना है, देन उसके बाद में टू द प्रोडक्ट ऑफ अगली दो टर्म्स है उनका प्रोडक्ट करना है, और दो दो टर्म्स का जो प्रोडक्ट आएगा फिर उसको ऐड करना है। तो अब क्वेश्चन सोल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो मैं सबसे पहले आपको नज़र आ रहा होगा, पहले मैं इन दोनों टर्म्स का प्रोडक्ट करूँगी, देन इन दोनों टर्म्स का प्रोडक्ट करूँगी और फिर हम इसको ऐड कर देंगे, जिससे हमारा आंसर आ जाएगा। मैंने दो पार्टीशन कर लिए हैं। सबसे पहले हम पहले दो टर्म्स का प्रोडक्ट करते हैं। फर्स्ट टर्म लिखते हैं two P square Q square, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, ब्रैकेट का साइन मैं हटा रही हूँ, माइनस के three upon four P cube then Q से। अब सबसे पहले मैं आपको कोफिशिएंट की मल्टीप्लाई करके दिखाती हूँ। टू को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थ्री अपॉन फोर से, तो देखो ये रिड्यूस हो जाएगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो आपके पास क्या आएगा माइनस थ्री अपॉन में टू। तो कोफिशिएंट यहाँ से क्या आ गया हमारा माइनस थ्री अपॉन टू। हमारा कोफिशिएंट क्या आया है माइनस थ्री अपॉन टू। अब देखो फर्स्ट टर्म में पी स्क्वायर है, सेकंड टर्म में आपके पास पी की पावर थ्री है, दोनों ऐड हो जाएंगे, आपके पास आ जाएगा पी की पावर फाइव। अब ऐसे ही क्यू को देखते हैं, फर्स्ट टर्म में क्यू की पावर टू है, थर्ड फर्स्ट टर्म में क्यू की पावर टू है और सेकंड टर्म में वन है, दोनों को ऐड करेंगे तो क्यू की पावर क्या आ गई थ्री। फर्स्ट जो फर्स्ट टू टर्म्स था उनका हमने प्रोडक्ट कर लिया। अब मैं दोनों नेक्स्ट टू टर्म्स का प्रोडक्ट करती हूँ। फर्स्ट उसमें क्या है माइनस का फाइव पी की पावर फोर क्यू, इसको हमें मल्टीप्लाई करना है पी क्यू स्क्वायर से। अब देखो हमारे पास फर्स्ट टर्म में तो हमारा कोफिशिएंट क्या है माइनस का फाइव है, लेकिन सेकंड टर्म में कुछ नहीं है मतलब वन, तो कोफिशिएंट के सिंपल मल्टीप्लाई आपके पास माइनस फाइव ही आएगी। अब p की पावर फर्स्ट टर्म में देखो फोर है, सेकंड टर्म में क्या है वन है, दोनों को ऐड करेंगे तो p की पावर क्या आ गई हमारे पास फाइव। ऐसे ही q की पावर देखते हैं, फर्स्ट टर्म में आपके पास वन है, सेकंड टर्म में टू है, तो q की पावर क्या आ गई थ्री। अब हमने प्रोडक्ट निकाल लिया, अब हमें क्या करना है दोनों प्रोडक्ट्स को ऐड करना है। तो हम ऐड करते हैं minus three upon two P की पावर फाइव क्यू क्यूब प्लस में हम क्या ऐड करेंगे प्लस का साइन लगाएंगे, लेकिन हमें ऐड करना है तो नेक्स्ट टर्म को हमें क्या करना है ब्रैकेट का यूज़ करेंगे हम, माइनस का फाइव पी की पावर फाइव एंड क्यू की पावर थ्री ब्रैकेट क्लोज। अब देखो इसका नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, हमारे ब्रैकेट हट जाएगी, माइनस थ्री बाई टू पी की पावर फाइव क्यू क्यूब और प्लस है, मैंने पहले भी बताया है जब ब्रैकेट के बाहर प्लस का साइन होता है तो जो अंदर साइन होता है वो एज इट इज़ आता है। इट मीन्स माइनस का क्या आ गया आपके पास, फाइव पी की पावर फाइव क्यू क्यूब। देखो पीछे के जो वेरिएबल्स हैं वो दोनों टर्म्स के लिए सेम है, लेकिन हमारे पास जो यहाँ पे आपको कोफिशिएंट नज़र आ रहा है ना थ्री बाई टू है और फाइव है, तो हम पहले कोफिशिएंट को ही सॉल्व कर लेते हैं। हमारे पास एलसीएम क्या आएगा, पहले मैं कोफिशिएंट को सोल्व कर रही हूँ, minus three upon two minus five, five के नीचे कुछ भी नहीं है डिनोमिनेटर तो हम वन लगाएंगे, दोनों का एलसीएम हमारे पास क्या आएगा, टू आएगा। तो फर्स्ट फर्स्ट न्यूमरेटर तो एज इट इज़ आ जाएगा माइनस थ्री, और सेकंड न्यूमरेटर के नीचे न्यूमरेटर के नीचे वन है ना, तो वो जिसके भी न्यूमरेटर के नीचे डिनोमिनेटर में वन होता है तो एलसीएम ऊपर मल्टीप्लाई हो जाता है। तो फाइव को थ्री टू से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस फाइव को तो माइनस का टेन आएगा। तो यहाँ से हमारे पास माइनस थ्री और माइनस टेन को ऐड करेंगे तो हमारे पास कोफिशिएंट में क्या आ गया है, माइनस थर्टीन अपॉन में टू। तो अब हमने इसको भी सॉल्व कर लिया कोफिशिएंट को, तो हमारा आंसर क्या है, माइनस थर्टीन अपॉन में टू, और पीछे के दोनों लाइक टर्म्स है, variable as it is, P की पावर फाइव एंड क्यू की पावर थ्री, ये आ गया है आपका आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में फ्रॉम द प्रोडक्ट ऑफ, आपको थ्री टर्म्स नजर आ रही है। First from the product of मतलब हमें इन तीनों टर्म्स का क्या करना है, प्रोडक्ट निकालना है, और इनके प्रोडक्ट में से हमें नेक्स्ट जो दो टर्म्स नजर आ रही है इनके प्रोडक्ट, इनका भी प्रोडक्ट निकालेंगे, और फ्रॉम वाले टर्म्स के प्रोडक्ट में से इनका प्रोडक्ट हम माइनस करेंगे। तो अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। फ्रॉम के बाद वाले टर्म्स को लिखते हैं। तो फर्स्ट टर्म आपके पास है four upon three L square M N multiply second term है आपके पास माइनस का five L M N square, और थर्ड टर्म है आपके पास मल्टीप्लाई वन अपॉन में three L square M N. अब सबसे पहले ना हम कोफिशिएंट की मल्टीप्लाई करते हैं। देखो फर्स्ट टर्म से फोर अपॉन थ्री है, सेकेंड टर्म से माइनस का फाइव है, और थर्ड टर्म से आपके पास वन अपॉन थ्री है। इसमें कुछ रिड्यूस नहीं हो रहा है तो हम सिंपल ऊपर न्यूमरेटर्स की मल्टीप्लाई करेंगे। पहले फोर को फाइव से माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस का ट्वेंटी आएगा और उसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर न्यूमरेटर की मल्टीप्लाई क्या आ गई माइनस ट्वेंटी। इन दोनों को डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करेंगे थ्री थ्री जा नाइन, यानी कोफिशिएंट का प्रोडक्ट आपके पास क्या आया माइनस ट्वेंटी अपॉन नाइन। अब हमारा कोफिशिएंट का आया है प्रोडक्ट माइनस ट्वेंटी अपॉन नाइन। अब फर्स्ट वेरिएबल देखते हैं। फर्स्ट टर्म में फर्स्ट वेरिएबल हमारे पास एल स्क्वायर है। देखो एल है वेरिएबल, तो एल की पावर फर्स्ट टर्म में तो टू है, सेकेंड टर्म में वन है, टू में वन ऐड करेंगे थ्री हो गया, थर्ड टर्म में अगेन टू है, तो क्या हो गया एल की पावर हमारे पास कितनी आ गई फाइव आ गया। एक्सपोनेंट बोल लो या पावर एक ही बात है। नेक्स्ट वेरिएबल देखते हैं एम है, एम की देखो एम की पावर फर्स्ट टर्म में भी वन है, सेकंड में भी वन है और थर्ड में भी वन है, तो तीनों को ऐड करेंगे तो एम की पावर क्या आ गई थ्री। ऐसे ही नेक्स्ट वेरिएबल हमारे पास एन है, फर्स्ट टर्म में एन की पावर वन है, सेकंड में टू है और थर्ड में वन है, तो टू में वन में टू ऐड करेंगे थ्री और वन ऐड करेंगे फोर, यानी एन का वेरिएबल क्या आ गया हमारे पास फोर। अब हमें क्या करना है, जो नेक्स्ट टू टर्म्स है ना, ये दो टू टर्म्स, इनका हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट निकालेंगे। तो फर्स्ट टर्म क्या है आपके पास, seven upon three L cube M N square, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे सेकेंड टर्म से, हमारे पास क्या है टू अपॉन में three L square M square N square. अब सबसे पहले ना हम कोफिशिएंट की मल्टीप्लाई करते हैं। फर्स्ट टर्म से तो सेवन अपॉन थ्री है कोफिशिएंट, सेकेंड टर्म से टू अपॉन थ्री है, इसमें भी कुछ रिड्यूस नहीं हो रहा तो न्यूमरेटर की मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन टू जा फोर्टीन और डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई करेंगे नाइन, यानी हमारे पास यहाँ से भी कोफिशिएंट क्या आ गया है फोर्टीन अपॉन नाइन, कोफिशिएंट आया था फोर्टीन अपॉन नाइन। अब फर्स्ट वेरिएबल यानी एल की पावर देखते हैं। देखो फर्स्ट टर्म में तो थ्री है, सेकंड टर्म में टू है, टोटल ऐड किया फाइव हो गया। ऐसे ही एम की पावर को देखते हैं, फर्स्ट टर्म में क्या है वन है, सेकंड टर्म में टू है, थ्री हो गया। और एन की पावर देखते हैं, दोनों को टू टू है दोनों में, तो ऐड होके फोर हो गया। अब देखो हमें क्या करना था, फ्रॉम वाली टर्म हमारे पास ये है, फ्रॉम के बाद वाले टर्म, और नेक्स्ट टर्म हमारे पास ये है, तो हम क्या करते हैं प्रोडक्ट में फ्रॉम फ्रॉम के बाद वाले टर्म को हम पहले लिखते हैं, तो हम लिखते हैं माइनस का ट्वेंटी अपॉन नाइन एल की power five minus sorry M cube N की पावर फोर, फिर हमें क्या करना है सब्ट्रैक्ट, तो माइनस का साइन लगाएंगे। नेक्स्ट टर्म हमारे पास क्या है उसको ब्रैकेट में लिखेंगे फोर्टीन अपॉन में नाइन एल की पावर फाइव एम क्यूब और एन की पावर फोर। अब यहाँ से आपको ये लाइक टर्म्स नज़र आ रही है, तो हम नेक्स्ट टर्म नेक्स्ट स्टेप करते हैं। तो हमारे पास क्या आएगा माइनस का ट्वेंटी अपॉन नाइन एल की पावर फाइव एम क्यूब एन की पावर फोर और माइनस का क्या आ जाएगा फोर्टीन अपॉन नाइन एल की पावर फाइव एम की पावर थ्री और एन की पावर फोर। अब देखो साइन दोनों टर्म सेम है, साइन माइनस का है, साइन तो हमारा माइनस का ही रहेगा, बट टर्म्स ऐड हो जाएंगे। ट्वेंटी में फोर्टीन को ऐड करेंगे तो हमारे पास आएगा थर्टी फोर अपॉन में नाइन और variable as it is L की पावर फाइव एम की पावर थ्री एंड एन की पावर फोर। ये आ गया आपका आंसर। क्वेश्चन सेवन करते हैं। देखो क्वेश्चन सेवन में हमें कहा है कि हमारे पास जितने भी मोनोमियल टर्म्स दे रखे हैं, सबसे पहले हमें उसका प्रोडक्ट निकालना है और फिर अपने रिजल्ट को वेरीफाई करना है। एक्स की वैल्यू क्या रखनी है, टू रखनी है, वाई की वैल्यू को माइनस वन और जेड की वैल्यू को वन रखना है। लेकिन अब आप समझ, अब हमें क्या करना है, देखो सिंपली ये जो तीनों टर्म्स आपको नजर आ रही है ना, तीनों मोनोमियल टर्म्स, इनका हम क्या निकालेंगे, प्रोडक्ट निकालेंगे। हमारे पास जो भी वैल्यू आएगी प्रोडक्ट।
अब इन जब हम इसको वेरीफाई करेंगे वेरीफाई करेंगे उस टाइम हमें क्या करना है, पहले इन तीनों टर्म्स को हम एल एच एस बनाएंगे और जो हमारा प्रोडक्ट आएगा उसको हम क्या बनाएंगे, आर एच एस। तीनों टर्म्स हमारे पास जो तीनों टर्म्स है वो एल एच एस रहेंगे और जो हमारा प्रोडक्ट आएगा वो आर एच एस आएगा। अगर दोनों की वैल्यू इक्वल होती है, इज इक्वल टू बराबर आएंगे तो हमारा रिजल्ट वेरीफाई हो जाएगा। तो अब सोल्व करते हैं। सबसे फर्स्ट स्टेप में हम तीनों टर्म्स को लिखते हैं without bracket, x square y, इसको मल्टीप्लाई करेंगे माइनस के थ्री एक्स वाई क्यूब से, multiply one upon six y z square से। अब देखो सबसे पहले कोफिशिएंट को सोल्व करते हैं। फर्स्ट टर्म से तो वन ही है कोफिशिएंट, सेकंड टर्म से हमारे पास माइनस थ्री है और थर्ड टर्म से हमारे पास वन अपॉन सिक्स है। देखो ये रिड्यूस हो जाएगा आपका थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो ऊपर सिर्फ हमारे पास वन बचे बट वो माइनस के, तो हमारा कोफिशिएंट क्या आएगा माइनस वन अपॉन टू। हमने कोफिशिएंट निकाल लिया, हमारा कोफिशिएंट क्या है minus one upon two. Minus one upon two आपका कोफिशिएंट आया। अब देखो एक्स के टर्म्स को देखते हैं। फर्स्ट टर्म में आपके पास एक्स की पावर टू है, सेकंड में वन है, थर्ड में है ही नहीं, तो हम क्या करेंगे टू में वन ऐड करेंगे तो एक्स की पावर थ्री हो गया। ऐसे ही नेक्स्ट वेरिएबल वाई है, वाई का देखो फर्स्ट टर्म में तो पावर वन है, सेकंड टर्म में पावर थ्री है और थर्ड टर्म में भी वन है, तो ऐड करेंगे तो हमारे पास वाई की पावर आ जाएगी फोर। ऐसे ही जेड सिर्फ हमारे पास लास्ट टर्म में जिसमें उसकी पावर क्या है टू, तो जेड की पावर टू, यानी ये जो मैंने अभी निकाला है ये हमारा क्या आ गया है, प्रोडक्ट आ गया है। क्या है ये हमारा प्रोडक्ट। अब हम अपने आंसर को वेरीफाई करेंगे। हमारे आंसर में y की पावर फाइव आएगी, three one four and one five. L H S R H S, L H S में मैंने जो पहले तीनों मोनोमियल टर्म्स है उनको लिखा है और प्रोडक्ट जो हमारा आया था उसको आर एच एस में रख दिया। अब देखो फर्स्ट मोनोमियल टर्म में एक्स स्क्वायर वाई और एक्स की वैल्यू आपको क्वेश्चन में क्या दे रखी है टू, तो हम वैल्यू पुट करना स्टार्ट करेंगे। मैं ब्रैकेट का यूज़ कर रही हूँ। एक्स की जगह पे क्या लिखेंगे टू का स्क्वायर मल्टीप्लाई वाई की वैल्यू क्या आपके पास minus one. First monomial term solve हो गई। सेकंड मोनोमियल टर्म में देखो माइनस का थ्री आपका कांस्टेंट था ही, अब x की वैल्यू क्या है आपका टू, मल्टीप्लाई करेंगे टू से एंड मल्टीप्लाई y की वैल्यू क्या है आपकी माइनस वन, तो माइनस वन और उसका क्या कर देंगे हम क्यूब, ब्रैकेट क्लोज। नेक्स्ट मैं थोड़ा सा नीचे लिख रही हूँ, नेक्स्ट में हमारे पास क्या है वन अपॉन सिक्स है, मल्टीप्लाई करेंगे y की वैल्यू क्या है आपकी माइनस वन और z की वैल्यू क्या है आपका वन और z स्क्वायर है तो वन का स्क्वायर हो गया। अब यहाँ से सोल्व करते हैं। देखो फर्स्ट टर्म में आपके पास टू का स्क्वायर क्या होता है फोर, फोर को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन से, first monomial term. Second monomial term का देखते हैं हम, माइनस थ्री को टू से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का सिक्स आएगा, मल्टीप्लाई आपको ये पता होगा जब भी माइनस का साइन हो, कोई भी नंबर हो माइनस का साइन हो, और अगर हमारी पावर ओड में होती है तो साइन माइनस का ही आता है, तो साइन तो आएगा माइनस का और वन का क्यूब क्या होता है वन ही होता है।
थर्ड मोनोमियल टर्म में हमारे पास क्या है, ऊपर हमारे पास देखो माइनस वन, माइनस वन और माइनस वन को मल्टीप्लाई करेंगे वन आएगा, अपॉन में six as it is multiply one का स्क्वायर क्या होता है, वन होता है। अब यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, फर्स्ट मोनोमियल टर्म में फोर को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का फोर आएगा, मल्टीप्लाई करते देखो माइनस का सिक्स और माइनस वन तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सिक्स वन जा सिक्स, मल्टीप्लाई हमारे पास माइनस वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का वन अपॉन सिक्स, ये यहाँ पे क्या हो जाएगा रिड्यूस, सिक्स से सिक्स कैंसिल हो जाएगा। अब आपके पास क्या है, माइनस फोर और माइनस वन की मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर आएगा। अब हम अपने आर एच एस को सॉल्व करते हैं। आर एच एस में हमारे पास minus one upon two as it is multiply two की एक्स क्यूब दे रखा है यानी टू की पावर क्या लिखेंगे हम, थ्री करेंगे, मल्टीप्लाई वाई की पावर फाइव है यानी वाई आपका माइनस वन है और इसकी पावर क्या आपकी फाइव है। अब नेक्स्ट मल्टीप्लाई का साइन जेड स्क्वायर, जेड की वैल्यू क्या है वन, उसका स्क्वायर। अब नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास क्या आएगा, माइनस वन अपॉन टू तो एज इट इज़, टू का क्यूब क्या होता है एट होता है, मल्टीप्लाई देखो मैंने अभी बताया था कि अगर माइनस में कोई भी नंबर होता है और उसकी पावर ओड होती है तो माइनस का ही साइन आता है, तो साइन तो माइनस का आएगा और वन का वन को फाइव टाइम्स भी मल्टी कितने भी टाइम्स मल्टीप्लाई कर ले वन ही आता है। अगेन वन का स्क्वायर क्या होता है वन होता है। अब इसको रिड्यूस करते हैं, टू वन जा टू, टू फोर जा एट। अब यहाँ पे आपके पास क्या आ गया माइनस फोर, क्योंकि माइनस वन से फोर को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस फोर और माइनस वन बचा हुआ है और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो आपका ये आर एच एस में भी क्या आ गया है फोर, तो इट मीन्स आपका क्या आया है L H S is equal to R H S, hence verified. हमारा आंसर हमने वेरीफाई कर दिया है। बी पार्ट करते हैं। बी पार्ट में भी सेम, सबसे पहले हमें प्रोडक्ट निकालना है फिर उसको वेरीफाई करना है। तो सबसे पहले हम अपना प्रोडक्ट निकालते हैं, y की पावर फोर z cube multiply करेंगे, इसको ब्रैकेट सब में हटा देंगे, माइनस का टू वाई क्यूब जेड की power five multiply then three y z. देखो इसमें हमें ना अलग से सिंप्लीफाई करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि फर्स्ट में तो हमारे पास कोई भी कोफिशिएंट है नहीं, सेकंड में माइनस टू है और थर्ड में थ्री है, तो माइनस टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ गया माइनस सिक्स आ गया। अब y की पावर देखते हैं, फर्स्ट में हमारे पास y की पावर फोर है फर्स्ट मोनोमियल टर्म में, सेकंड में y की पावर थ्री है, थर्ड में फोर है, तो फोर और थ्री सेवन और वन एट, तो y की पावर क्या आ गया आपके पास एट। अब हम z की देखते हैं, z की फर्स्ट में क्या है थ्री है, सेकंड में फाइव है, फाइव और थ्री क्या हो गए एट और देन वन है, तो z की पावर नाइन। अब हमारे पास क्या आ गया प्रोडक्ट आ गया है माइनस सिक्स वाई की पावर एट जेड की पावर नाइन। अब अपने आंसर को हम वेरीफाई करेंगे।
अब हम वेरीफाई कर रहे हैं एल एच एस में मैंने सारी मोनोमियल टर्म्स को रख लिया है और आर एच एस में मैंने उनके प्रोडक्ट को रख लिया है। तो फर्स्ट देखो y की पावर फोर है, y की वैल्यू आपको क्या दे रखी है, माइनस वन, तो माइनस वन की पावर क्या हो गई फोर, और z की पावर क्या है, z क्यूब है, यानी z की मल्टीप्लाई z की पावर क्या होगी हमारे पास थ्री। सेकंड मोनोमियल टर्म को करते हैं, माइनस टू ब्रैकेट का यूज़ कर रही हूँ मैं, माइनस टू तो एज इट इज़ रहेगा, मल्टीप्लाई y की वैल्यू क्या है आपके पास माइनस वन है, तो माइनस वन का, क्योंकि y क्यूब है तो माइनस वन की पावर थ्री। ऐसे नेक्स्ट क्या है, z की पावर फाइव है, z की वैल्यू क्या है वन, उसकी पावर क्या कर देंगे हम फाइव। थर्ड मोनोमियल टर्म करते हैं, थर्ड मोनोमियल टर्म में थ्री है, y की पावर, y क्या है हमारे पास माइनस वन वैल्यू दे रखी है और z की वैल्यू क्या है वन है। तो फर्स्ट मोनोमियल टर्म को सोल्व करते हैं, देखो माइनस वन है और उसकी पावर इवन है तो हमारे पास क्या आ जाएगा वन, और वन की पावर थ्री है, वन का क्यूब वन ही होता है। ये फर्स्ट मोनोमियल टर्म है। सेकंड मोनोमियल टर्म को सोल्व करते हैं, माइनस टू, और देखो इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम, वन का क्यूब क्या होता है, देखो माइनस वन है और पावर ओड में है तो माइनस वन ही आएगा। थर्ड और मल्टीप्लाई करेंगे इसको, वन की पावर फाइव का मतलब वन ही होता है। थर्ड मोनोमियल टर्म हमारे पास क्या है, थ्री को जब माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा माइनस थ्री। अब करते हैं वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे वन आएगा, मल्टीप्लाई माइनस टू को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और टू, और मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थ्री से, तो हमारे पास एल एच एस में क्या आया है, थ्री को जब माइनस थ्री को टू से माइनस सिक्स। अब हम अपने आर एच एस को सोल्व करते हैं, माइनस सिक्स तो एज इट इज़ है, मल्टीप्लाई y की पावर एट है, यानी माइनस वन की पावर क्या आ गई हमारे पास एट, मल्टीप्लाई z क्या है, z की वैल्यू वन है उसकी पावर नाइन है। देखो माइनस सिक्स तो एज इट इज़ रहेगा, मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन है और पावर इवन में है तो क्या हो जाएगा हमारे पास प्लस वन, और वन की पावर नाइन वन ही होगा, और माइनस वन को जब वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा माइनस का सिक्स। इट मीन्स आपके पास एल एच एस और आर एच एस क्या आई है आपकी इक्वल आई है, L H S is equal to R H S, hence verified. हम अपना आंसर वेरीफाई कर दिया है। सी पार्ट करते हैं। सी पार्ट में भी हमें क्या करना है, मोनोमियल टर्म्स का प्रोडक्ट करना है, फिर अपने आंसर को वेरीफाई करना है। तो सबसे पहले सारे ब्रैकेट को हटा के सिंपल मल्टीप्लिकेशन करते हैं। माइनस फर्स्ट मोनोमियल टर्म है minus one upon seven Z square, इसको मल्टीप्लाई कराएंगे हम सेवन अपॉन में एट जेड की पावर सेवन से, देन मल्टीप्लाई कराएंगे एट की पावर सॉरी एट जेड की पावर नाइन से। सबसे पहले कोफिशिएंट की मल्टीप्लाई कर लेते हैं। फर्स्ट से हमारे पास माइनस वन अपॉन सेवन है, second coefficient seven upon eight है, थर्ड कोफिशिएंट एट है। एट से एट कैंसिल हो गया, वन से वन कैंसिल हो गया, तो सिंपल मल्टीप्लिकेशन कोफिशिएंट का क्या है माइनस वन।
कोफिशिएंट की मल्टीप्लाई क्या आ गई आपके पास माइनस वन मल्टीप्लाई जेड को देखते हैं, देखो फर्स्ट टर्म में उसकी पावर क्या है टू है, देन सेवन है, सेवन में टू ऐड करेंगे नाइन हो गया। अब लास्ट टर्म में भी हमारे पास क्या है जेड की पावर नाइन है, नाइन और नाइन को ऐड करेंगे तो एटीन हो गया। अब जेड को जब माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो माइनस जेड की पावर एटीन, ये आ गया आपका प्रोडक्ट। अब हमें क्या करना है, अपने आंसर को वेरीफाई करना है। अब वेरिफिकेशन कर रहे हैं तो एल एच एस में मैंने सारे मोनोमियल टर्म्स का को लिख लिया है और आज आर एच एस में अपना प्रोडक्ट लिख लिया है। तो फर्स्ट मोनोमियल टर्म में क्या होगा, minus one upon seven as it is multiply करते हैं, बड़ी ब्रैकेट का यूज़ कर रही हूँ मैं मोनोमियल टर्म में। जेड स्क्वायर मतलब वन का square, bracket close. Next second monomial term हमारे पास क्या है सेवन अपॉन एट, इसमें हमारे पास क्या है जेड की पावर सेवन है, यानी जेड की वैल्यू क्या आपके पास वन, वन की power seven. Multiply third monomial term eight, Z की वैल्यू क्या है वन और उसकी पावर क्या होगी नाइन। अब देखो फर्स्ट मोनोमियल टर्म को अगर हम सोल्व करें तो हमारे पास क्या आ रहा है माइनस का वन अपॉन सेवन, वन का स्क्वायर तो क्या होता है वन ही होता है, इंटू सेकेंड में देखो सेवन अपॉन एट, वन की पावर सेवन कितनी बार भी करें वन ही आता है। नेक्स्ट एट इंटू में वन की पावर नाइन है वन ही आएगा। अब सिंपल आपके पास फर्स्ट मोनोमियल टर्म से क्या आ गया वन अपॉन सेवन मल्टीप्लाई क्या आ गया सेवन अपॉन एट, क्योंकि वन से मल्टीप्लाई करेंगे और एट को वन से करेंगे एट, एट से एट रिड्यूस हो गया, सेवन से सेवन रिड्यूस हो गया, तो आपके पास एल एच एस में क्या आ गया minus one, L H S में क्या आया माइनस वन। अब आर एच एस को सोल्व करते हैं, माइनस जेड की पावर एटीन है तो माइनस और जेड की वैल्यू क्या है हमारे पास वन और उसकी पावर क्या करेंगे एटीन, माइनस को बाहर रखेंगे हम। अब जेड की वैल्यू रखते हैं, जेड की वैल्यू क्या है वन और उसकी पावर क्या है एटीन। अब minus as it is one की पावर एटीन, इवन वन को कितनी बार भी मल्टीप्लाई करें वन ही आता है, तो आर एच एस में भी आपका क्या आ गया माइनस वन। इट मीन्स आपका क्या हुआ है L H S is equal to R H S, hence verified. Question number eight करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में हमें दे रखा है कि हमें दो ऐसे monomial integers with coefficient find करने हैं जिसका प्रोडक्ट करें तो हमारे पास जो गिवन मोनोमियल है वो आना चाहिए। तो ए पार्ट में हमें दे रखा है सेवन एक्स वाई, तो इट मीन्स हमें सेवन एक्स वाई को दो पार्ट्स में डिवाइड करना है, दो पॉजिटिव इंटीजर कोफिशिएंट्स में। तो देखो सेवन एक्स वाई को हम क्या लिख सकते हैं seven multiply x multiply y. तो इसके लिए हम, मैं इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर रही हूँ। वन पार्ट क्या हो गया, एक मैंने ले लिया सेवन एक्स प्लस की वैल्यू है और एक मैंने ले लिया वाई। अब देखो अगर सेवन एक्स और वाई की मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर क्या आता है seven x y. It means हमारे जो दो positive integer with coefficient first क्या हो गया वन एक्स और सेकंड क्या हो गया वन वाई। वन वाई का मतलब होता है वाई, तो ये हमारा क्या आ गया आंसर।
बी पार्ट करते हैं। बी पार्ट में हमें क्या दे रखा है, पी क्यू स्क्वायर। सबसे पहले हम इसको बिल्कुल सिंपल फॉर्म में लिखेंगे, P multiply Q multiply Q. अब मैं हमें क्या निकालना है, इसको दो को दो पार्ट्स में डिवाइड करना है विद पॉजिटिव इंटीजर कोफिशिएंट, मतलब कोफिशिएंट जो आएगा वो पॉजिटिव में होना चाहिए। इसको दो पार्ट्स में मैंने डिवाइड कर दिया। फर्स्ट इंटीजर पी क्यू को ले लिया, P Q one, P Q के आगे मतलब कुछ नहीं है, इट मीन्स वन कोफिशिएंट है और एक क्यू। अब देखो, अब हम इनको मल्टीप्लाई करके देखें, पी क्यू को मल्टीप्लाई करें क्यू से तो हमारा आंसर क्या आएगा, P Q square. It means आपका फर्स्ट इंटीजर क्या हो गया, P Q, and second integer is Q. ये आपका आ गया आंसर। सी पार्ट करते हैं। सी पार्ट में हमें दे रखा है two A square B C. पहले हम इसको सिंपल करके लिखेंगे, टू मल्टीप्लाई ए स्क्वायर मतलब टू टाइम्स ए है एंड बी मल्टीप्लाई सी। अब हम इसको टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, तो मैंने टू पार्ट्स में इसको वन पार्ट बना दिया और इसको सेकंड पार्ट, यानी टू ए हो गया हमारे पास एक टर्म और एक हमारे पास क्या हो गई ए बी सी। अब अगर हम इनकी मल्टीप्लाई करके देखें तो हमारा आंसर बिल्कुल सही आएगा two A square B C. It means हमारे दो मोनोमियल टर्म्स क्या हो गए, फर्स्ट हो गया टू ए और सेकंड हमारा क्या हो गया है ए बी सी। ये आ गया आपका आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन करते हैं हम, उसमें हमें इवेलुएट द फॉलोइंग करना है। फर्स्ट जो ए पार्ट करते हैं, ए पार्ट में हमें तीन मोनोमियल टर्म्स नजर आ रही है। सबसे पहले हम ब्रैकेट हटाएंगे और मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे। Two A square B multiply है हमारा थ्री ए बी स्क्वायर से, मल्टीप्लाई होगा हमारे पास नेक्स्ट टर्म है zero point five A B. अब सबसे पहले मैं यहाँ पे कोफिशिएंट की मल्टीप्लाई कर रही हूँ। फर्स्ट टर्म से टू है, सेकंड टर्म से थ्री है और थर्ड टर्म से ज़ीरो पॉइंट फाइव है। अब थ्री टू जा सिक्स, सिक्स को मल्टीप्लाई करते हैं हम ज़ीरो पॉइंट फाइव से, तो हमारा आंसर क्या आएगा, देखो सिक्स फाइव जा क्या होता है थर्टी और वन डिजिट के बाद पॉइंट है। इट मीन्स हमारे पास कोफिशिएंट हमारा सिंपल क्या आ गया है थ्री, क्योंकि पॉइंट के बाद ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं होती तो कोफिशिएंट हमारा थ्री आ गया है। कोफिशिएंट हमारा आया था थ्री। अब ए ए देखो, ए की, ए वेरिएबल की पावर्स को देखते हैं। फर्स्ट टर्म में टू है, सेकंड में वन है और थर्ड में वन है, तो ए की पावर क्या हो गई फोर। ऐसे बी की पावर को देखते हैं, बी फर्स्ट टर्म में वन है, सेकंड में टू है, थर्ड में वन है, तो बी की पावर भी क्या होगी फोर। अब हमें क्या करना है, हमें जो ए और बी की वैल्यू दी हुई है उसको वैल्यू पुट करके इसका आंसर सोल्व करेंगे। थ्री एज इट इज़ रहेगा, मल्टीप्लाई का साइन, ए क्या है हमारे पास, ए की वैल्यू दे रखी है माइनस टू, यानी माइनस टू की पावर फोर, मल्टीप्लाई बी हमारे पास क्या दे रखा है, बी की वैल्यू वन दे रखी है, वन की पावर फोर। अब नेक्स्ट स्टेप में थ्री एज इट इज़ रहेगा, मल्टीप्लाई करेंगे। देखो मैंने पहले भी बताया था ब्रैकेट में अगर माइनस का साइन है और पावर इवन होती है तो साइन प्लस का हो जाता है, और टू को फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा सिक्सटीन।
मल्टीप्लाई वन की पावर फोर वन ही होता है और सिक्सटीन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा फोर्टी एट। इट मीन्स हमारा क्या आंसर आ गया है फोर्टी एट। बी पार्ट करते हैं। बी पार्ट में भी हमें तीनों टर्म्स का मोनोमियल टर्म्स है उनका मल्टीप्लिकेशन करके फिर हमें वैल्यू निकालनी है। एक्स और वाई की वैल्यू एक्स की वन दे रखी है, वाई की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव है। तो पहले इक्वेशन को सिंप्लीफाई करेंगे। सबसे पहले ब्रैकेट हटा के तीनों मोनोमियल टर्म्स के मल्टीप्लाई करेंगे। फाइव एक्स की पावर सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे वन पॉइंट फाइव माइनस का है लेकिन ये हमारा x square y cube multiply करेंगे minus twelve x y square से। अब सबसे पहले हम कोफिशिएंट की मल्टीप्लाई करते हैं। फर्स्ट टर्म से हमारे पास फाइव है कोफिशिएंट, सेकंड टर्म से माइनस का वन पॉइंट फाइव है और थर्ड टर्म से हमारे पास माइनस का ट्वेल्व है। पहले हम इन दोनों की मल्टीप्लाई करते हैं। फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस के वन पॉइंट फाइव से तो हमारा आंसर आएगा माइनस का सेवन पॉइंट फाइव। इसको हम फिर मल्टीप्लाई करते हैं माइनस के ट्वेल्व से। मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा आंसर आएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा नाइन्टी। तो हमारा कोफिशिएंट की वैल्यू क्या आ गई है नाइन्टी। कोफिशिएंट आ गया नाइन्टी। एक्स की वैल्यू को एक्स की पावर देखते हैं। फर्स्ट में सिक्स है, सेकंड टर्म से टू है, सिक्स और टू एट और थर्ड टर्म में वन है, यानी सिक्स की पावर नाइन आ गई हमारे पास। अब वाई की वाई की पावर देखते हैं। वाई देखो फर्स्ट टर्म में तो है ही नहीं, सेकंड टर्म में वाई की पावर थ्री है और थर्ड टर्म में टू है। थ्री और टू को ऐड करेंगे तो हमारे पास आ गई फाइव। अभी हमने अपनी मोनोमियल टर्म्स का प्रोडक्ट निकाल लिया है। अब हम वैल्यू पुट करना स्टार्ट करते हैं। नाइन्टी को नाइन्टी ही रखेंगे, मल्टीप्लाई वाई एक्स की वैल्यू क्या दे रखी है वन, तो एक्स की जगह पे वन रखेंगे, वन की पावर क्या है नाइन, मल्टीप्लाई करेंगे। वाई की वैल्यू दे रखी है हमें जीरो पॉइंट फाइव, इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इसकी पावर दे रखी है हमें फाइव, यानी फाइव टाइम्स नाइन्टी वन की वन को वन की पावर नाइन है, कितनी भी पावर हो वन ही होता है। मल्टीप्लाई जीरो पॉइंट फाइव को जब फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा zero point zero three one two five. अब देखो नाइन्टी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास नाइन्टी आंसर आएगा। नाइन्टी को मल्टीप्लाई करते हैं, जो ये आपको दिख रहा है ना, ये वाली जो टर्म है इसको मैं पहले फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर रही हूँ। Three one two five fraction में कन्वर्ट करेंगे, अपॉन में हमारे पास क्या आ जाएगा one two three four five zero. One zero से वन ज़ीरो कैंसिल हो गया। अब जब नाइन को थ्री वन टू फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा two eight one two five, upon में हमारे पास आएगा टेन थाउजेंड।
अब हम क्या करेंगे, अपने फ्रैक्शन को डेसिमल में चेंज करेंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, if after evaluation two point eight one two five. और ये सी पार्ट करते हैं। सी पार्ट में हमें दो मोनोमियल टर्म्स का पहले हम प्रोडक्ट निकालेंगे, फिर उनकी वैल्यू दे रखी है वो पुट करके सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले ब्रैकेट हटा के सिंपल मल्टीप्लाई करते हैं, सिक्सटीन अपॉन में fifteen x y z square, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का ट्वेंटी फाइव अपॉन में twenty four x cube z. सबसे पहले कोफिशिएंट की मल्टीप्लाई करते हैं। देखो माइनस का सिक्सटीन अपॉन में फिफ्टीन है फर्स्ट टर्म से कोफिशिएंट, और सेकंड टर्म से कोफिशिएंट आया हमारे पास माइनस का ट्वेंटी फाइव अपॉन में ट्वेंटी फोर। माइनस माइनस की मल्टीप्लाई करते तो हमारे पास क्या हो जाएगा, प्लस। पहले फाइव की टेबल से रिड्यूस करते हैं, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब एट की टेबल से रिड्यूस करते हैं, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट टू जा सिक्सटीन। ऊपर न्यूमरेटर्स की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा फाइव टू जा टेन और नीचे क्या आएगा थ्री थ्री जा नाइन, यानी हमारे पास कोफिशिएंट की प्रोडक्ट की वैल्यू क्या आ गई है, टेन अपॉन नाइन। कोफिशिएंट की मल्टीप्लाई आई थी हमारे पास टेन अपॉन नाइन। अब देखो x की वैल्यू फर्स्ट टर्म में तो वन है, सेकंड में थ्री है, थ्री में वन ऐड करेंगे फोर, तो x की पावर फोर हो गई। Y सिर्फ हमारा फर्स्ट टर्म है तो एज इट इज़ आएगा। Z की पावर फर्स्ट टर्म में टू है और सेकंड में वन है तो z की पावर हो गई थ्री। ये आ गया हमारा प्रोडक्ट। अब हमें क्या करना है, इसमें वैल्यू पुट करनी है। देखो टेन अपॉन नाइन तो एज इट इज़ रखेंगे, मल्टीप्लाई x की वैल्यू क्या दे रखी है आपको वन, तो हम क्या करेंगे वन की पावर फोर। Y की वैल्यू क्या दे रखी है आपको माइनस फोर, माइनस फोर रखेंगे, मल्टीप्लाई z की पावर, z की पावर थ्री और z की वैल्यू क्या दे रखी है आपको टू, तो यानी टू का क्यूब करेंगे हम। अब हमारे पास क्या आएगा टेन अपॉन नाइन, y की वन की पावर फोर का मतलब वन ही आएगा, minus four as it is, और टू की पावर टू का क्यूब करेंगे तो हमारे पास आएगा एट। अब इसको सोल्व करते हैं, एट फोर जा थर्टी टू और थर्टी फोर टू को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री हंड्रेड ट्वेंटी, यानी माइनस का थ्री हंड्रेड ट्वेंटी अपॉन में नाइन। ये आ गया आपका आंसर।